हेलो दोस्तों, मेजर लीग बेसबॉल के बारे में हम बात करेंगे। ये जो मैच होने वाला है BAO vs NEY के दरमियान, इस वीडियो में दोस्तों हम टीम एनालिसिस करेंगे, साथ ही साथ आपको top class grand league team का भी प्रीव्यू दिखाएंगे। प्यारे दोस्तों, प्लेयर स्टेटस के साथ साथ आपको top class captain vice captain options के बारे में भी जानकारी देंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस मैच से जुड़ी कोई भी जानकारी और लाइनअप्स निकलने के बाद फाइनल टीम्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पाने के लिए आप हमसे हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हो। दोस्तों, टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आपको ग्रैंड लीग के दो टीम्स, एक फाइनल हेड टू टीम और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम मिल जाएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हर संडे हमारी तरफ से फाइव गिव अवे विनर्स को पेटीएम कैश मिलता है। आज भी दोस्तों फाइव गिव अवे विनर्स को पेटीएम कैश मिला है। दोस्तों, अगर आप भी जीतना चाहते हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना कंपलसरी है, वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करना पड़ेगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अब हम दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस पर एक नज़र डालेंगे। BAO ने दोस्तों अभी तक आठ मैच मेजर लीग बेसबॉल में खेले हैं और सिर्फ दो मैच में कामयाबी हासिल की है। वही दोस्तों NEY की बात करेंगे, इन्होंने नौ मैच में नौ मैच में पाँच मैच जीते हैं, यानी नौ में से पाँच मैच जीते हैं, जो कि तकरीबन अच्छी परफॉर्मेंस है। तो यहाँ पर आपको NEY की टीम आपको आगे देखने को मिल जाएगी। वही दोस्तों last five head to head match की बात करेंगे, दो दो का रेशो आपको देखने को मिल जाएगा और एक मैच ड्रॉन हुआ है। कुल मिला के दोस्तों अगर आप यहाँ पर स्ट्रांग टीम की बात करना चाहोगे तो आपको दोस्तों ये टीम स्ट्रांग टीम देखने को मिल जाएगी। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे डिटेल में। मेरे प्यारे दोस्तों, शुरुआत करेंगे पिचर सेक्शन से। 20 से भी ज़्यादा प्लेयर आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से तकरीबन सिर्फ दो ही ऑप्शन आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, वो दो ऑप्शंस कौन से हैं? ये जो पहले आपको हाईली सिलेक्टेड प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं, अगर आपने इनको टीम में लिया है तो जल्दी से टीम से रिमूव कर दीजिए, इनमें से कोई भी प्लेयर आपको खेलते हुए नजर नहीं आएगा। तो फिर कौन से दो प्लेयर्स खेलेंगे? तो दोस्तों ये जो दो प्लेयर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ये दोस्तों आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। दोस्तों ये दो प्लेयर्स सस्ते में आपको मिल जाएंगे। पहला वाला ऑप्शन दोस्तों एन कॉर्टीज आपको खेलते हुए नजर आ जाएगा, बी जेमर मैन आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। दोनों प्लेयर्स की अगर हम बात करेंगे, एन एन कॉर्टिस और बी जेमरमियन, बेस्ट यहाँ पर देखा जाए तो बी जेमरमियन आपके लिए ठीक रहेंगे अगर आप मीडियम रिस्क की बात करोगे। अगर आप हाई रिस्क की बात करोगे तो एन कॉर्टियस आपके लिए कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। और दोनों प्लेयर सिर्फ और केवल और केवल ग्रैंड लीग में ही दोस्तों कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। स्मॉल लीग हेड टू हेड में हम इसको मतलब कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं रख सकते। और दोनों प्लेयर्स की बात करेंगे, बैटिंग एवरेज ज़्यादा अच्छी नहीं है, आ, मुश्किल से दोस्तों दोनों प्लेयर्स की बैटिंग एवरेज फाइव टू टेन लाई करती है। और दोस्तों अच्छे ऑप्शंस हैं किसके लिए? ग्रैंड लीग के लिए। कैचर सेक्शन की बात करेंगे, कैचर सेक्शन में दोस्तों अगर देखा जाए यहाँ पर भी आपको दो ही ऑप्शन खेलते हुए नजर आ जाएंगे। और ऑप्शंस की अगर देखा जाए मतलब किसके खेलने के चांसेस है, तो यहाँ पर आर केरनियोस के साथ आप जा सकते हो, इसके खेलने के चांसेस, और जे टेरविनियो, इन दो ऑप्शंस को फिलहाल आप अपने टीम में पिकअप कर सकते हो जिनके खेलने के चांसेस बनते हैं। अगर इनमें से कोई प्लेयर मिस होगा टेंशन लेने की कोई बात नहीं दोस्तों, हम आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पर दे देंगे।
विदाउट टेंशन डेडलाइन से पहले टीम्स मिल जाएंगे। और हालांकि यहाँ पर कैप्टनसी के लिए कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं रहेगा, चाहे कोई भी ऑप्शन खेले कैप्टनसी के लिए कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है, क्योंकि इनकी रीसेंट परफॉर्मेंस दोस्तों बहुत अच्छी नहीं है। फिलहाल आप चाहो तो यहाँ पर दोस्तों सस्ते वाले क्रेडिट के साथ जा सकते हो, जिससे दोस्तों आपकी टीम की बैलेंस बरकरार रहे। दोस्तों अब हम बात करेंगे यहाँ पर इन फील्डर सेक्शन की, फिर बात करेंगे आउटफील्डर सेक्शन की। यहाँ पर आर मोन्टस कैस्टली आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि दोस्तों अच्छे खासे ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए BAO की तरफ से अच्छे रहेंगे। और दोस्तों आप इस प्लेयर को अपनी टीम में कैप्टन ट्राई कर सकते हो अगर आप छः टीम्स के साथ खेलना चाहते हो। अगर आप एक या दो टीम के साथ खेलना चाहते हो तो फिर दोस्तों आप इस प्लेयर को ड्रॉप कर देना, यानी कैप्टनसी के लिए ड्रॉप कर देना। बाकी टीम में पिकअप कर सकते हो। बैटिंग एवरेज इसकी अच्छी है, टेन प्लस अप टू फिफ्टीन इसकी बैटिंग एवरेज है, अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। आप इस प्लेयर से single run, double run, home run, batted run की sorry run batted and run scored या होम रन ट्रिपल रन की उम्मीद कर सकते हो। आ, दोस्तों रही बात इस वाले प्लेयर की, तो टीम मीनांची की बात करेंगे दोस्तों, अच्छे खासे ऑप्शन है, सस्ते क्रेडिट में आपको मिल जाएंगे। पिछले साल सीजन की बात करेंगे, बैटिंग एवरेज दोस्तों इसकी ट्वेंटी प्लस लाई करती थी, लेकिन दोस्तों फिलहाल अभी सीजन शुरुआती सीजन चल रहा है तो आप इसको इसके साथ बहुत कम सारे लोग जाएंगे, तो आप इसको दोस्तों टीम मीनांची को अपने जी यानी ग्रैंड मेगा ग्रैंड लीग में दोस्तों ट्राई कर सकते हो कैप्टन। लेकिन अभी तक दोस्तों इसने कोई होम रन स्कोर नहीं किया है। जी टोरियस की बात करेंगे, जी टोरियस और यहाँ पर ये दो जो ऑप्शन है इनमें से बेस्ट ऑप्शन की बात करेंगे, जी टोरियस आपके लिए बेस्ट रहेंगे। हालांकि दोस्तों ये आपको थोड़े से हाई ग्रेड में मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों अच्छे ऑप्शन है। इससे दोस्तों आपको आसानी से single run, double run, triple run दोस्तों स्कोर करके दे सकता है। बैटिंग एवरेज अच्छी है। और प्रीजा के खेलने के चांसेस मेरे अंदाज से बहुत कम है। आर यूरियस दोस्तों आपको तकरीबन खेलते हुए नजर आ जाएगा, अच्छा खासा ऑप्शन है, इसके साथ आप जा सकते हो और इस प्लेयर से भी दोस्तों आप अच्छी खासी उम्मीद कर सकते हो। ए एरिजो की बात करेंगे दोस्तों, NEY की तरफ से प्लेयर है, बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों। लास्ट सीजन की बात करेंगे, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखा चुका है और इस प्लेयर को भी दोस्तों कैप्टनसी के लिए टारगेट किया जा सकता है। 15 प्लस इसकी बैटिंग एवरेज है दोस्तों। ये बैटिंग एवरेज जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कहीं पर आपको नहीं मिलेगी, ये मैं खुद के एक्सपीरियंस से पिछले तीन सालों से मैं दोस्तों कंटिन्यूसली बैट बॉल को सॉरी बेसबॉल को कवर कर रहा हूँ, तो ये मैं अपने हिसाब से प्लेयर्स को दोस्तों मैंने छांट के रखा है। तो ये जो प्लेयर्स है बेस्ट ऑप्शन जो मैं आपको बता रहा हूँ ये ग्रैंड लीग के लिए रहेगा। इस प्लेयर से दोस्तों आप सिंगल रन, डबल रन आसानी से आपको करके दे सकता है। Runs batted in, stolen base या होम रन की भी उम्मीद कर सकते हो। और इसके अलावा सी ओविंग्स की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल ऑप्शन है। डी ली मेहू की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है, आपको सिर्फ दस पॉइंट तक स्कोर करके दे सकता है। इसके अलावा ओ कैबेरा दोस्तों यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे अगर इसको खेलने का मौका मिला। आर उडार दोस्तों बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, ये बात याद रखना। ये जो यहाँ पर ऑप्शन बेस्ट बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों, ये भी कभी कभी होम रन आपको करके दे सकता है। हालांकि दोस्तों अगर इसको खेलने का मौका मिला तब इसकी दोस्तों हम बात कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि ये बेस्ट ऑप्शन है, कम से कम दिमाग में ज़रूर रख लेना। इन फील्डर सेक्शन की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको सी मोलिनीज और जे मैटू दोनों ही अच्छे खासे ऑप्शन है दोस्तों, दोनों से आप सिंगल रन की उम्मीद कर सकते हो, डबल रन, होम रन की उम्मीद कर सकते हो। और दोस्तों सी मोलिनीज की बात करेंगे, हेड टू हेड टीम में आप इसको फिलहाल कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, बेस्ट एंड बेस्ट ऑप्शन है।
जे मैटो को ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर लेना, दोनों की बैटिंग एवरेज दोस्तों टेन प्लस लाइक करती है। जे कैलियो की बात करेंगे तकरीबन खेलने के चांसेस मेरे अंदाज से कम है। जे सेंटान के साथ आप जा सकते हो। अरुण जज दोस्तों जो है प्लेयर, ये हंड्रेड परसेंट कैप्टनसी के लिए न्यूयॉर्क की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, आप इससे होम रन की भी उम्मीद कर सकती हो। ये वाला प्लेयर नॉर्मल ऑप्शन है। ए हिकिस दोस्तों कैप्टनसी के लिए भी ठीक रहेंगे, बेस्ट ऑप्शन है, आप इसको कैप्टन ट्राई कर सकते हो। सेंटेंडियर नॉर्मल ऑप्शन है, वाई डी एस नॉर्मल ऑप्शन है, ए हिज दोस्तों नॉर्मल ऑप्शन है और डी सेटलवर्ट नॉर्मल ऑप्शन है। बाकी कोई भी ऑप्शन यहाँ पर ठीक नहीं रहेगा। अब मैं आपको टीम का प्रीव्यू दिखाऊंगा जो कि मेगा ग्रैंड लीग के लिए ठीक रहेगा, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, सपोर्ट दे, लव दे, अपना प्यार दे हमें। हम आपसे कोई पैसा नहीं ले रहे हैं। जितने भी दोस्तों टेलीग्राम चैनल्स हमारे नाम के बराबर हमारे नाम हमारा नाम रखा है, हमारा फोटो रखा है, वो बिल्कुल फेक चैनल्स है। आप डायरेक्ट हमारी टेली मतलब जो लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में उससे ज्वाइन कीजिए। और हमारी टेलीग्राम चैनल पर इस वक्त दोस्तों 2.8 के सब्सक्राइबर्स है, बाकी इससे ज़्यादा या इससे कम अगर कोई होगी उसे बिल्कुल भी ज्वाइन मत करना। तो चलिए टीम का आपको प्रीव्यू दिखाएंगे। दोस्तों ये रहा हमारी तरफ से फ़िलहाल ग्रैंड लीग के लिए टीम। इसमें थोड़े से आपको अप एंड डाउन्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों ये एक डेमो टीम है, कॉपी मत करना। और इससे प्लेयर भी मिस होंगे, गारंटी के साथ प्लेयर कुछ ना कुछ कोई ना कोई मिस होगा, लेकिन पिचर मिस नहीं होगा। पिचर में कंफर्म आपको बताता हूँ क्योंकि मुझे पता है आपको पिचर में कन्फ्यूजन होगा, सिर्फ दो प्लेयर खेलेंगे, पच्चीस प्लेयर्स तकरीबन होते हैं, तो इसलिए मैं आपको तकरीबन कन्फर्म पिचर्स बताता हूँ। तो दोस्तों आप फ़िलहाल वेट कीजिएगा, जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई आप उसके बेस पे फिलहाल टीम बना सकते हो। हम मिलेंगे टेलीग्राम पे अपडेटेड टीम्स के साथ। फिलहाल दोस्तों आप दीजिए इजाज़त, bye bye and best of luck, see you soon.